नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Life And Divinity channel पर। आज का वीडियो उन सभी लोगों के लिए है जो विपश्यना ध्यान का अभ्यास कर रहे हैं या फिर इसे करने की सोच रहे हैं। हम बात करेंगे उन चुनौतियों की जो विपश्यना के दौरान सामने आती हैं और उनसे कैसे निपटा जा सकता है। अगर आप इस पवित्र साधना के मार्ग पर चल रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही उपयोगी साबित होगा। तो बिना देरी किए चलिए शुरू करते हैं। और हां, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया Life And Divinity को सब्सक्राइब करना न भूलें ताकि आप हमारी आने वाली हर नई वीडियो से जुड़े रहें। विपश्यना बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध द्वारा सिखाई गई एक प्राचीन ध्यान विधि है। विपश्यना शब्द का मतलब होता है वस्तुओं को जैसा वे हैं वैसा देखना। यह ध्यान की एक ऐसी विधि है जो हमें अपनी आंतरिक और बाहरी वास्तविकता को बिना किसी पूर्वाग्रह के देखने में सक्षम बनाती है। इसके माध्यम से हम अपने मन और शरीर की गहराइयों को समझ पाते हैं, जो हमें मानसिक और आत्मिक शांति की ओर ले जाती है। लेकिन दोस्तों, इस यात्रा को शुरू करना जितना रोमांचक होता है उतना ही कठिन भी। विपश्यना के दौरान हमें कई चुनौतियों का सामना करना पड़ता है जो हमारे धैर्य और संकल्प की परीक्षा लेती हैं। Life And Divinity पर हम इस बात को बखूबी समझते हैं और इसीलिए आज हम उन सभी चुनौतियों और उनके समाधान पर गहराई से चर्चा करेंगे। जब हम विपश्यना की शुरुआत करते हैं तो पहली चुनौती अक्सर शारीरिक पीड़ा होती है। लंबे समय तक एक ही स्थिति में बैठे रहना हमारे शरीर के लिए एक नई बात होती है, खासकर अगर हम इससे पहले नियमित रूप से ध्यान का अभ्यास नहीं कर रहे थे। पैरों में सुन्नता, पीठ में दर्द, घुटनों में अकड़न, ये सभी समस्याएं साधक के सामने आती हैं। अब सवाल यह उठता है कि इस शारीरिक पीड़ा से कैसे निपटें। इसका सबसे सरल उपाय है संयम और धैर्य। ध्यान के दौरान इस दर्द को सहन करना और उसे स्वीकार करना बेहद जरूरी है। यह समझना महत्वपूर्ण है कि यह दर्द अस्थायी है और शरीर समय के साथ इस प्रक्रिया में अनुकूल हो जाएगा। जब भी आपको दर्द महसूस हो, गहरी सांस लें और अपना ध्यान वापस अपनी सांसों पर केंद्रित करें। इससे न केवल आपका ध्यान वापस आएगा, बल्कि दर्द भी धीरे धीरे कम हो जाएगा। Life And Divinity में हम इसे एक अभ्यास की तरह मानते हैं, जिसमें हर बार आप थोड़ा और मजबूत होते हैं।
विपश्यना के दौरान आने वाली दूसरी बड़ी चुनौती है मानसिक अवरोध। जब हम ध्यान में बैठते हैं तो हमारे मन में तरह तरह के विचार आते हैं। पुरानी यादें, भावनाएं, डर और चिंता मन में उठने लगते हैं। यह एक सामान्य प्रक्रिया है और इससे घबराने की कोई जरूरत नहीं है। Life and Divinity में हम आपको बताते हैं कि इन मानसिक अवरोधों से कैसे निपटा जा सकता है। जब भी आपके मन में विचार आएं, उन्हें बस देखें और बिना किसी निर्णय के उन्हें जाने दें। जैसे बादल आकर गुजर जाते हैं, वैसे ही विचार भी गुजर जाएंगे। इस प्रक्रिया को अनिच्छा कहा जाता है, जिसका मतलब है कि हम किसी भी विचार या भावना को पकड़कर नहीं रखते। इसे अपना अभ्यास बनाएं और देखेंगे कि समय के साथ आपके मन की शांति बढ़ती जाएगी। धैर्य की कमी भी एक बड़ी चुनौती होती है। विपश्यना के शुरुआती दिनों में हम सब जल्दी से जल्दी परिणाम देखना चाहते हैं, लेकिन ध्यान एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें समय लगता है। इसे तुरंत परिणाम देने वाले किसी उपकरण की तरह नहीं देखा जा सकता। Life and Divinity में हम हमेशा कहते हैं कि ध्यान एक लंबी यात्रा है और इसके परिणाम धीरे धीरे सामने आते हैं। जब हम धैर्य से अभ्यास करते हैं तो हमें अपनी प्रगति की छोटी छोटी झलकियां दिखने लगती हैं। इन क्षणों का आनंद लें और समझें कि ध्यान का असली फल उस यात्रा में है जो हम करते हैं, न कि केवल अंतिम परिणाम में। कई बार हमें लगता है कि हम ध्यान में प्रगति नहीं कर रहे हैं। यह निराशा का कारण बन सकता है। यह भी एक सामान्य अनुभव है, खासकर जब हम अपेक्षाओं से भरे होते हैं। Life and Divinity पर हम आपको याद दिलाना चाहते हैं कि विपश्यना एक साधना है जिसमें समय लगता है। इस निराशा से निपटने का सबसे अच्छा तरीका है आत्मस्वीकृति। अपने आप को स्वीकार करें जैसे आप हैं। जो भी प्रगति हो रही है उसे मान्यता दें और खुद को धन्यवाद दें कि आपने इस यात्रा को शुरू किया। धीरे धीरे आप देखेंगे कि इस स्वीकृति से आपका मन और अधिक शांत और स्थिर हो जाएगा।
अब सवाल यह है कि इन सभी चुनौतियों का सामना कैसे करें? इसका उत्तर है नियमित अभ्यास, संयम और स्वीकृति। विपश्यना एक अनुशासन है जिसमें हमें निरंतरता बनाए रखनी होती है। जब हम इसे अपने जीवन का हिस्सा बनाते हैं तो ये चुनौतियां धीरे धीरे हमारे लिए सामान्य हो जाती हैं और हम अपने ध्यान में और गहराई तक जा सकते हैं। Life and Divinity में हम इस बात पर जोर देते हैं कि किसी भी चुनौती का सामना करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण है अपने आप पर विश्वास रखना और कभी हार न मानना। है। दोस्तों, विपश्यना का मार्ग आसान नहीं है, लेकिन यह हमें आत्मिक शांति और एक नई दिशा देने वाला एक अद्भुत साधन है। इन चुनौतियों का सामना करके हम अपनी आत्मा को मजबूत बना सकते हैं। अगर यह वीडियो आपके लिए उपयोगी रहा हो तो कृपया इसे लाइक करें, Life and Divinity channel को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। आपके कमेंट्स का हमें हमेशा इंतजार रहता है, तो नीचे कमेंट बॉक्स में अपने अनुभव जरूर साझा करें। धन्यवाद और आपसे अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी।